मालनीज कुकिंग या आपले चानेल और नवी नसलतर चानेल लो सब्सक्रेब करा और बेल आइकोन दाबून सगय नवी नोटिफिकेशन्स सगय ताधी मिलवा नमस्कार मालनीज कुकिंग मादे आपले खूप-खूप स्वागता है अज अपन बनोना रहोत स्पेशल कांदा बटटा पोहे एका कड़ई मादे आपन तलने सटी तेल गेना रहोत याथ अपन अर्धिवाट्टी शेंगदाने तलून गी हुए मध्धम गया सस्वा शेंगदाने तलूता ना आथा शेंगदाने बाजुला गी हुण्वण याँज तेल आपन पोहे तलून गी हुण्वण मादे आपन कात तलू ये हेव दुमाला वीडियोचे शेवटला कडेल आथा आपन दुसर्यकडई मदे तीन जमचे तेल गी एक बाजुला आपन तीन लसनाचा पाकड़या नी आललट हेचुन गेऊ आता त्यास तेलाद आपन तेल गरम जाले नंतर मोहुरी जीरे आनि कडिपत्ता गालून गेऊ या आता त्यास तापन चिरून गेतलेले मिर्चा गालू एक वाटी बटर आपन बारिक चिरून गेतलाओत है तो ही गालू एक मोटा कांद आ उभा चिरून गेतलाओत है तो गालू आता आपन ये शग्ण फ्राइ करना रहो आपन येची मुड़ बर मीड गालूया जेने करोन आपला हे सगा मिश्रिन पटकन फ्राय होईल एक वाटी ता पन एक चम चा साखर आनि थोड़ा सा लिम्बुचा रोज गालुया हिट्री काहे पोही बनावनेची त्या थे खुप च्छान लगता आता पन याद आलेले सुन पेस्ट गालु थोड़ी हींग गालुया एक ची मुबर आता पन याद वाड़ीली कोतिमिर गालु करोन ताजी कोतिमिर नाई आये लिम्बु आनि साकरेज मिश्रन गालुया हलद गालु एक चम चा चविनोसर मीट गालुया आता पन याद पोहे गालुया बिजून गेत लेले आता पन ये सब गड़ा एक तर करना रहोत बगा किती सुन्दर रंगा आला है आता पन याद तल लेले शेंगदाने गालुया आपने आवर एक दोंते तीन मेंट जाकन ठेवुया जैने करून आपले पोहे मुर्थिल आने नंतर न कड़क होना नाइद आता पने पोहे बाजुला पाडूंगे हो जर तुम चेकड़े ताजी कोतिम बिर नसेल तर तुम्हे वालगुण ठेवलेले आगोदर सुदा घालू शकता तैने सुदा खुप छान स्वादेतो आता अपन सजावट करने सटी वालेली स्कोतिम बिर वाप्रता होत तैचा अंदर आपन तैचा वर घालना रहोत अपन जे मागाशी तरुन घितले होते ते पोहे घालूया तड़ेले पोहे खाताना खुप छान लगतात तैचे एक वेगलीस मज्जास देखाता ना तुम्ही एक पोहे नक्की गोरी ट्राय कुरून बगा आने सांगाला विश्रू नकाते कसे जालेते फिडियोले लाइक शेर आने कमेंड नक्की करा आने अपले चैनले ला सब्स्रेब पन करा